गुड मॉर्णिंग तो अल फ्यू, मैसेर्फ निसार अहमाद रूम सेंट यूसेफ इसकूल महराज गंज आज इस वीडियो में हम लोग एक सेस्टाइज वन बी पढ़ेंगे और इसको हम समझा रहे हैं ध्यान से समझेगा पहला question जो है इसमें लिखा हुए write the number and the number name यानि इसमें क्या करना है इसका number name लिख देना है अब जली इसको ध्यान से समझेगा जैसे की पहला question इसमें अगर देखें तो once place पे कितना है once कितना होगा यह जो छोटा वाला जो बना हुआ है हमारा once है one two three four five six तो यहाँ पे क्या हो जाएगा six हो जाएगा टेंस जो है हमारा यह है one two three four five तो यहाँ पे क्या हो जाएगा five हो जाएगा अब इसको क्या करते हैं इसको count करते हैं यह 100 से one two three four तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा अब इसको count करते हैं यह क्या है? 1000 है 1, 2 तो क्या हो जाएगा? 2 हो जाएगा इसी परकार से second number question भी देखेंगे तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं तो 1's वाला को count करते हैं तो 1's वालों को count करने के लिए सबसे पहले देखें तो यह कितना है? यह 1 तो यह क्या हो जाएगा? 1 हो जाएगा अब इसमें 10's पर आते हैं तो 1, 2 कितना है? 2 तो 2 लिख देंगे इसके बाद 100's पर आते हैं तो 1, 2, 3 क्या हो जाएगा? 3 हो जाएगा अब आते हैं 1000 पर 1, 2, 3, 4 तो यहाँ पर क्या लिखतेंगे, फोर लिखतेंगे, अब आते हैं आगे, second number question, second number question है, write the number for the flowing numbers name, यानि इसका number name लिख देना है, जैसे कि पहला question, पहला question है, 4246, 4000 हो गया, 246 हो गया, यह हमारा answer हो गया, इसके बाद भी number question का आ रहा है, 7902, 7902, यह हमारा क्या हो गया, answer हो गया, इसी तरह यह सारा question सलब कीजिएगा, इसके उपर वाला पहला question में भी छूटा हुआ है, इसको बनाईएगा, इसके बाद हम लोग आते हैं, third number question, third number question का रहा है, match the number names with the corresponding numbers, यानि जो भी इसका corresponding number होगा, उसे इसको सही तरीके से match कर देना है, अब आई इसको देखते हैं, पाajla question है, 8496, 800, 496, 8,496 कहाँ पे हैं, तो यहां है, 8,496, पायला को क्या करेंगे, इस से मिला देंगे, अब आते हैं second number, 6050, 6050 कहाँ पे हैं, इसको ठूड़िए, यहां पे हैं, क्या करेंगे, second number question को, इस से match कर देंगे, त kole यह हमा यह सारा क्या किजिएगा बनाईएगा इसके बाद आते हैं four number four number question कर रहा है read the speak abacus and write the corresponding number यह क्या करना है abacus को count करना है और one stence और hundred place पे लिखके इसको दिखाना है अब आते हैं इसको count करते हैं abacus में beats को count करते हैं one two three four five यहां पे क्या हो जाएगा five इसको count करते हैं one two two यहां पे क्या हो जाएगा two इसको count करते हैं one two three four तो क्या हो गया यह four हो गया इसको count करते हैं one two three क्या हो जाएगा three हो गया इसको count करते हैं one two three four five six यह क्या हो गया six हो गया यह one है तो one और यह one two three four five यह क्या हो जाएगा five हो जाएगा इसी तरह से इसको solve किजिएगा अब आते है 5 number question 5 number question कर रहा है draw beats to show the number यानि beats को draw करना है सबसे पहले देखते है one splits पर क्या है one एक beats बना देंगे इसके बाद आते हैं 10th पर क्या है five तो यहाँ पर five बनाना पड़ेगा one two three four five हो गया इसके बाद यहाँ पर आते है four यहाँ पर one two three four इसके बाद आते है seven seven बनाना पड़ेगा one two three four five six और एक seven अब इसमें आते हैं second number में तो यहाँ पर कितना है four यहाँ पर क्या करेंगे one two three four four बन गया अब यहाँ पर three है तो कितना बनाना पड़ेगा one two three बनाना पड़ेगा यहाँ zero है तो कुछ नहीं बनाएंगे और यह two यहाँ पर क्या करेंगे 1, 2, 2 हो गया, इसी तरह से 6 number question जो है, 6 number question को पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है, write the flowing numbers in the expanded form, इसको expanded form में लिखना है, यानि बढ़ा करके लिख देना है, तो बढ़ा करके लिखने के लिखने के लिख करेंगे, सबसे पहले 2 है, तो 2 लिखेंगे, 2 के बाद कित इसके बाद कितना digit है, 1, 2, 0 हो गया, प्लस 8 है तो 8, इसी तरह से यह सारा बनाईएगा, अब आते हैं हम लोग 7th number question, 7th number जो question है, इसको क्या कर रहा है, write the numbers, numbers से में लिख देना है, सबसे पहले 1s place को लेते हैं, 2 लिख दिए, इसमें का 10s, 1s 10s, 8 है तो 8 लिख दिए, 100 place प पे जाएंगे, 1s 10s, 100, 1000, 1000 place पे कितना है, 4, तो यह हो गया हमारा 4, इसी तरह से इसको भी लिख देकार से बी number question देखते हैं, बी number question में 4 है, 500 है और 7,000 है, 1s place पे क्या है, 4 तो 4 लिख देंगे, 10s place पे क्या है, 0 तो 0 लिख देंगे, इसके बाद 100 place पे क्या है, 5 तो 5 लिख देंगे, इसी तरह से इस सब को बनाना है, 4, 1 से तो 4 लिख देंगे, 9, 10 से तो 9 लिख देंगे, 800 लिख देंगे, और 2 है तो, 2 ऐसे ही सारा question solve कर लिजेगा, इसके बाद हम लोग आते हैं, 8 number question, observe the pattern and fill in the blanks, पहला question देखते हैं, इसमें pattern को देखना है, और observe करने के बाद इस यहाँ पर क्या लिख देंगे, 4, 2, 7, 2, यहाँ पर फिर लिख देंगे, 4, 2, 7, 3, फिर यहाँ पर लिख देंगे, 4, 2, 7, 4, यहाँ पर लिख देंगे, 4, 2, 7, 5, इसके बाद हम लोग आते हैं, B number question, B number question कर रहा है, 25, 16, 25, 26, यानि 10, 10 इसमें बढ़ा रहा है, तो क्यों हो ज हो जाएगा, 25, यहाँ पर 56 हो जाएगा, फिर इसके बाद 25, इसके बाद हो जाएगा, 66, इसके बाद 25, 77 हो जाएगा, इस तरह से इसमें का सारा question बनाएगा,